हां जी पुत्रों, माइक्रो एकनोमिक्स ता टोपेक करन जा रहे हैं, कंजूमर एक्पिलिबरीम इन वन कोमोडिटी केस, तब सब तो पहला आप आप एधी डेफिनेशन कर देए हैं, के कंजूमर एक्पिलिबरीम है की, तब कंजूमर एक्पिलिबरीम, कंजूमर दी ओस में, कंजूमर आप दी इनकम ऐस तरीके ना खर्च करदा है, के उन्हों मिल दी है, मैक्सिमम सैटिस्पेक्शन. So, कंजूमर एक्पिलिब्री में जा सिच्वेशन और लेबल अफ कजम्शन, वेर कंजूमर इस पैंडिंग इस इनकम ओना कॉमूडिटी इन सचा वे, that he is getting a maximum satisfaction, ता एह होगी कंजूमर एक्पिलिब्री में दी डेफिनेशन, हुँ जदो अपा कंजूमर एक्पिलिब्री में दा कंसेप्ट एक्स्प्लेइन करने जा रहे हैं, ता अपानू कुछ अजंचन्चन्ज मनने या मैनने पूतब, एकनॉमिक्स दे विचर, अजंचन्ज दा बहुत बड़ा रोल है, जदो असी कोई लौग कोई कंसेप्ट एक्स्प्लेइन कर दें, ता उत्ते असी बहुत सारी अजंचन्ज मनने ये, जिनना दे बेश दे, उस कंसेप्ट उस लौग नो एक्स्प्लेइन कीता जाए, ता हुर जदों आपका कंज्यूमर एक्पुलिवरीन एक्स्प्लेइन करन जा रही है, ता इत्ते भी अपका कुछ अजंचना मनने के चलाँगे, ता सदील पहली अजंचन है, के कंज्यूमर रैशनल है, मैं दस दिया, कि ए वीडियो दे नालना, तुन नू ए इस कुश्चन दे नोर्स भी पर जे चा चुके है, जिदो एस वीडियो नू तुसी देख रहे हो बिटे, ता वो नोर्स भी आप दे कोड़े रखे हो, क्योंकि मैं वीडियो नू शौट करना चाऊंगा, ज्यादा कुश लिखना नहीं चाऊंगा, थोड़े कोले ओरेड़ी नोर्स पौन चुके है, जिए मैं इथे कट लिख रहे हैं, ता वो दी कमी ओर नोर्स पूरी कर देनी, तब आ कर रहे सी अजंचन्स, तब पहिनी एजंचन है के कंज्यूमर रहे सिनल है, कंज्यूमर रहे सिनल दा की मतलब है, के कंज्यूमर आप दी सैटिस्फेक्शन नू मैक्सीमम करन दी कोशिश कर हुआ, ते करना चांगा, जे कोई कंज्यूमर ये नहीं करना चांगा, तो रैशनल नहीं है किसी मन के चाल दे हैं कि कंज्यूमरे करना चांब है एसलिए और रैशनल है दूसरी एदर्शन के कंज्यूमर नू किसे कॉमोडिटी तो जो सैटिस्पेक्शन मिल दी है उन्हों नमबरांच मैजर कीता जा सकता है काडिनल नमबर दे विचे लाइक वान टू थ्री आम लाइफ दे विचे पॉसिवल नहीं हुदा विटे कि अपा किसे कॉमोडिटी तो मिलनवाली सैटिस्पेक्शन नू नमबरां दे विचे मैजर कर सकीए पर इथे असी अज्यूम करके चल दे हैं कि ये पॉसिवल है ते अ किसे कॉमोडिटी तो मिलनवाली सैटिस्पेक्शन नू नमबरां चे मैजर कर दे हैं कि उदा यूनिट रख्या जानदा है यूटिल जिमें ये आपा एपल कंज्यूम कर रहे हैं ता आपा कहा सकते हैं कि मैंनू 5 यूटिल सैटिस्पेक्शन मिली पीजा तो मैंनू 100 करने समय असी एव्यूम करके चाल दे हैं कि सैटिस्पेक्शन नू नमबरां में विच्छ मैजर कीता जा सकता हैं आम ये पॉसिवल नहीं हुंदा हैं आम अपा एक कहने हैं कि मूवी में नू बहुत बदिया लगी जा मारी लगी अपा कदे नहीं कहें दे भी हैस मूवी त तो मिन्नों इन्हीं यूटल सैटिस्पेक्शन मिली और एक्षे अजांचन मन के चल दे हैं तीसरी आसी इस कंसेट दे वीचे एक कॉमूडिटी दी गल कर रहे हैं ति असे जून करके चल दियें भी ओस कॉमूडिटी को मिलने वाली सैटिस्पेक्शन सिर्फ कॉश कमूडि क्वांटिटी ते डिपेंड कर दिये हो और किसे भी कॉमुडिटी दा साथी कॉमुडिटी दी सैटिस्पेक्शन ते कोई असर नहीं पहुँगा कि चौथी अजमसर असी मन के चाल दिये मिटे के मार्जिनल यूटिलिटी ओफ मनी कॉंस्टेंट रहूँगा मार्जिनल यूटिलिटी ओफ मनी की यूँ दी है ये थोड़ी देर तक मैं एक्स्प्लेइन कर दे है ता ये चार जमशना सी लेके चल दे है जदों सी कंज्यूमर एकुलिब्रीम दे कंसेट्ट मूँ एक्स्प्लेइन करन जा रहे है ता सब तो इंपोर्टेंट पार्ट है कं एक कंज्यूमर एकुलिब्रीम दी कंडिशन कलियर होगी ओधा कंसेट्ट होके है आओ समझिए ता कंज्यूमर एकुलिब्रीम चे कितने होगा है जदों मुएक्स मूं मुएमनल जवाइड करके जड़ी वैल्यू आवे वो बरापरों वे पी एक्स है उत्थे कंज्यूमर कुलिब्रीम चार दों होर समझिए की तेम्स है कि मुएक्स की है इस है मुएक्स है मार्जनल यूटिलिटी ओफ एक्स कॉमूडिटी एस कंसेक्ट दे वेचे सी कॉमूडिटी नूँ एक्स मनके चले ता ज़िएक्स एक्स कमोडिटी नूं कंज्यूमर बाए का रहे है ता एक्स कमोडिटी दा हार यूनिट एक्षे देख सक नहीं है एक्स कमोडिटी दा पहला यूनिट है ए दुज्य है ए थर्ड है ए फॉर्थ है ता जदों कंज्यूमर एक्स कमोडिटी नूं बाए का रहे है ता ओस कमोडि आपैकुसे तक में आपैक्षियों अलिक्रिक्विय्टिंट और हो में मिल्गकित गों की है मुझत तक मैं इनुक्रिक्विंटेंड आपमूडिक्विय्टेंट है नेक्स ताम है M.U.M. M.U.M. मार्जिनल यूटिलिटी आफ मनी ते अनल समझियो अपा फॉर्थ अजामशन भी किती है ते उदो मैं तुनों आख्यासी के जाके समझाऊंगे ता मार्जिनल यूटिलिटी आफ मनी की है मार्जिनल यूटिलिटी आफ मनी है विटे जदो एक कंजूमर किसे कॉमोडिटी नूँ भाए कर रहे है ता एक रपी ये तों कंजूमर किनी सैटिसपेक्शन का टो काट लेना जाओंगा है एक्सपेक्ट का रहे है जदो कंजूमर एक रपिया लगा रहे है किसे कॉमोडिटी ते ता बदले दे में चर ओकट तों काट किनी सैटिसपेक्शन एक्सपेक्ट करता है लेना चाओंगा है एनू मार्जिनल यूटिलिटी आफ मनी बोले आ जाओंगा है ता आपका इंपोर्टेंट पार्ट कर रहे हैं कंजूमर एकुलिबरीम दे कंसेट दा ते इंपोर्टेंट पार्ट दे विच भी जिड़ा सब तों इंपोर्टेंट पार्ट है हों जा रहे है जदोंसी M-U-X नू M-U-M-N-L डिवाइड करिये ता सनू की मिलूगा इस सब तों इंपोर्टेंट है पूरे क्वेशन दे विच जदोंसी M-U-X नू M-U-M-N-L डिवाइड करिये ता सनू की मिलता है मार्जिनल यूटिलिटी ओफ एक्स कॉमोडिटी इन टार्म्स ओफ यूटिल नूँ मार्जिनल यूटिलिटी ओफ मनी ना डिवाइड कर देंगे तस अनू मिल दे के एक कंजूमर जदो कॉमोडिटी दा ओ यूंट खरीद रहे है ता उनू किन्ने रपी यां दे बराबर सैटिस्पेक्शन मिल रही है एक्च्वल दे जदो असीन M.U.X. M.U. M.N.R. डिवाइड कर देंगे तस अनू मिलूगा के कंजूमर जदो कॉमोडिटी दे ओस यूनिट तो किन्ने रपी यां दे बराबर एक्च्वल चे सैटिस्पेक्शन मिल रही है तो इदर बे पास यह P.X. प्राइज ओफ एक्स कॉमोडिटी एदा की मतलब है कि वो कंजूमर एक्च्वल दे वेच्च्वल दे वेच्च ओस कॉमोडिटी दे यूनिट लही किन्ने रपी ये द एदा मतलब है कि वो कंजूमर नू किन्ने रपी ये बराबर सैटिस्पेक्शन मिल रही है तो इदा मतलब है P.X. दा वो कंजूमर किन्ने रपी ये दे रहे है तो हुँआ आगी गालत एज कंडिशन दे कंसेक्ट दी तब एटे कंजूमर एक्खुलिब्री दे कंसेक्ट दे वेच्च की वोग है के कंजूमर उस कमोडिटी दे होर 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 यूनिट उन्नी देर तक खरीप दी जाओगा जिननी देर तक उन एक्चुल दे विच्च रपीज दे टर्मचर मिलन वाली सैटिस्पेक्शन ज्यादा होगी as compared to ओ जिनना रपीज खर्च कर दे है रपीट करें consumer equilibrium दा पूरा concept दे विच्च लुखिया होगी है के consumer ओस कॉमडिटी दे होर होर युनिट उननी देर तक खरीदी जाओगा जिननी देर तक ओस युनिट तो उनन रपीज दे टर्मचर ज्यादा सैटिस्पेक्शन मिल रही है as compared to जिनना ओ पे करें ते उत्थे जाके रुक जेगा जित्थे रपीज दे टर्मचर उननों मिलनवाली सैटिस्पेक्शन बराबर हो जुगी जिनने रपीए ओ दे रहे है ते उस लेबल आफ कर्लमचर ते कंजियूमर आजूगा एक्कुलिब्रियम जा रहे है जो कंडिशन असी एक्स्प्लेइन कीती कंजियूमर एक्कुलिब्रियम दी ओसे नों वैल्यूज दे प्रू एक्स्प्लेइन करन जा रहे हैं तब टेबलोर एक्स्प्लेशन करन को पहला असी एक्स्प्शन बन दे है कि मार्जिनल यूटिलिटी आफ मनी 15 है मतलब कंजियूमर के जो इकर पिया खर्च कर रहे है त टोकट 15 यूटिल सैटिस्पेक्शन एक्सप्थ कर रहे है यह सी मान के जाने है ते प्राइज ओफ एक्स कॉमुडिटी एक्स कॉमूडिटी गा एक यूनिट दो रपीया है तो आपके एक्स्प्रेशन करते हैं यह कंजियूमर एक्स्प्लेब्रियम नूं बेता है अफ्ट करे PER SE かर्फिए किया को要 परस्प्रेशन टेवस्प्रेशन परस्थ हमेख्स नंबर के एक्स कॉमूडिटी लान्प कर रहे हैं यह सींत्युमूमों आपकीयर एक्स्प्रियूनिट रहे हैं तो इस नंबर कांजियूमूम्र awesome नीट खिरीय और दुभ एक लिधरा हिए एस मार्जिनल उटिलिटी सिक्स्टी नूं डिवाइड कर दिने है, मार्जिनल उटिलिटी ओफ मनी न विच इस फिफ्टीन, ता साधे कोड़े की आजान्द है, साधे कोड़े आजान्द है कि जदो कंजूमर ओस उनिट नूं खरीद रहे है, ता उन किन्ने रपीन्यां दे वराबर सैटिस्पैक्शन मिल रही है, ता जदो आसी फरर्स्ट उनिट कंजूमर बाय कर रहे है, ता उन फर्स्ट उनिट तो Skinside satisfying satisfaction मिल रही है in terms of यूटिल, असी जदो, M.U.X नूं 16 नूं डिवाइड कर देंगे M.U.M.N.L. जिसनों असी 15 मनने हैं ता संडे को ले एदा की मीनिंग आजेगा एदा मीनिंग असी कर चुके हैं कि कंजूमर नू किन्ने रपीयां दे बराबर सैटिस्पेक्शन मिल रही हूँ ता जिदो असी M.U.X. case number 1 दे वेचा M.U.X. ते 60 नू डिवाइड कर देंगे M.U.M.N.L. 15 न ता संडे पता लग जूगा कि फस्ट युनिट जदो कंजूमर वाय कर रहे हूँ किन्ने रपीयां दे बराबर सैटिस्पेक्शन मिल रही है ता उन फोर रपीज दे बराबर चार रपीयां दे बराबर सैटिस्पेक्शन मिल रही है ते 80 की मन के चल लिए युनिट किन्ने रपीयां दा है दो रपीयां दा तक एनदा की मतलब है जदो फस्ट यूनिट बाएं कर रहे है ओ दो रपी ए खर्च कर रहे है फस्ट यूनिट ते परूं चार पीयां दे बरबर सैटिस्पेक्शन मिल रही है अप अप यापीच बोल दे है कि चीज चाहे महिंगी होगे पर मुल मिलना चाहीद है इन टाम्ज ओफ रपीज और यूटिलिटी ओही चीज़ है हाँ ठीक है ओही चीज़ है हाँ कि तो पता लगज़ा है कि कंज्यूमर नू किने रपीयां दे बरापर मुल मिल रहे है वो उस यूनिट तो ता जदो फर्स्ट यूनिट ख्रीद रहे है पुटर ता उन चार रपीयां दे बरापर मुल मिल रहे है इन टाम्ज ओफ रपीज क्यों खर्च किने कर रहे है दो रपीज ता उन एक्चुल दे विचे मिलना ली सैडिस्पेक्शन ज्यादा है एज कंपेर टू उदे पे कीते गए प्राइज दे आब्यसली ओक्राइज करीद क्यार सकाइए केस नंबर वान मुझे चार दे है केस नंबर टू की है हृँथ्ज जगों सदियोद कॉमोडिटी क्यों कि परचेश कर दा है अप्रचेश तरूगा ता second unit उन्हों युटिल दे टार्म चे किनी satisfaction दे रहे है 45 ये युटिल दे टार्म चे मिलनवाली satisfaction है जदो इस युटिल दे टार्म चे मिलनवाली satisfaction नो मार्ण नो utility of money ना डिवाइड कर दिये ता की मिल गया उन्हों किन्ने रुपियां दे बराबर satisfaction मिल गई है ता जदो वो second unit भाए करूँगा ता उसनों किन्ने रुपियां दे बराबर satisfaction मिलूगी जदके जदो second unit मैं गल कर रहे है दुआ दी नी second जदके जदो वो second unit खरीद दूगा तो रुपिये किन्ने पे कर रहे है दो ता second unit जदो खरीद दूगा ता दो रुपिये पे कर रहे है ते उस unit तो उन्हों तिन्न रुपियां दे बराबर मुल जह satisfaction मिल रही है obviously ओ दूज्या unit भी खरीद दूगा ये है case number second जदो वो second unit खरीद रहे है excellent हूँ चाहते है case number three ते case number three जदो वो host commodity थर्ड यूनिट खरीद दूगा रहे है case number three एक्सर दा थर्ड यूनिट खरीद जा रहे है जदो थर्ड यूनिट खरीद हूँ का बटे ता उन्हों in terms of utile 30 utile satisfaction मिलू अपाँ एस 30 जदो marginal utility of money ना डिवाइड कर दे हैंगे थर्ड यूनिट जदो खरीद रहे है ता उन्हों धोर पियां दे बरबर satisfaction मिल रही है तो थर्ड यूनिट भी वो बाय करूँगा पुतर हूँ जदो अपन नेक्स्ट केस का उन्होंदी कोशिश करांगे केस नंबर फोर जदो खो एक्स दा फोर्थ यूनिट खरीद जा रहे है जदो एक्स दा फोर्थ यूनिट खरीद जा रहे है ता उन्हों मार्जिनल यूटिलिटी ओफ एक्स मिल रही है फिफ्टीन जदो असी नों डिवाई की ता मार्जिनल यूटिलिटी ओफ मनी न सनु की पता लग गया के उन्हों फोर्थ यूनिट एक्स दा खरीदन दे समें किन्ने रपीयां दे बरबर satisfaction मिल रही है ता उन्हों मिल रही है फुटब 1 पीय दे बरबर satisfaction जबे फोर्थ यूनिट एक्स दे बरबर satisfaction मिल रही है ता उन्हों फोर्थ यूनिट कदे निखरीदूगा उन्हों मुल नहीं मिर रहा हुदे पैसे दा ता ओ थर्ड युनिट ते स्टॉप कर जूगा ते इससे लेवल आफ कजम्शन नू इससे लेवल आफ कजम्शन जा सिचुएशन नू कंज्यूमर दा इकुलिब्रियम बोलेया जाओगा उन्हें इस कंसेट दे लास्ट दे वेच असी ग्राफ दे तू कंज्यूमर इकुलिब्रियम नू एक्स्प्लेइन करा है जदो असी फैंटेस्टिकली कंज्यूमर इकुलिब्रियम नू बेदा है एक्स्प्लेइन कर चुके हं सारे केस समझा चुके हैं कंडिशन एक्स्प्लाइब कर चुके हैं तासी ग्राफ प्रिक्टली टीचर नो शो कर सकती है कि त्थे के न्यूमर एकुलिब्रीं दे विच्छ तर्फ कि दो ईसी ग्राफ करने जा रहे हो तीचर दो दस्वांगे कि मैं ऑन एक्सेस असी एक्स कमूडिटी देए उनिट्स लई है वाई एक्सेस टेसे एक्स कमूडिटी देज प्राइस्ट वो किता है कि यॉपट्स टेश्टी मार्जिनल यूट्िलिटी उफ एक्स इन टाम्स ओफ रपीशों कीती है होप सो के हुंता है क्लियर हो गया हो ठीक है ता असी इस ग्राफ नो देख सकते है ए जो ब्लू लाइन है बेटे ए ग्राफ है मुएक्स ना मार्जिनल यूटिलिटी ओफ एक्स कॉमोडिटी इन टाम्स ओफ रुपी जो मुएक्स नों मुएक्स ना डिवाइड कर दें है ओ है ठीक है ता ये इन टी ब्लू लाइन है ए ए मुएक्स है इन टाम्स ओफ रुपी ते जो रेड लाइन है पेटे ए प्राइज ओफ दा कॉमोडिटी जो आए एरिया है ए बी ते ए जीनु ब्लैक ना डिवाइन कीता है वैटे लाइन्स लगाएंगे ए एक ड़ा एड़ा है ए ए बी ए एक ड़ा है एड पॉइंट टाकर एड़ो टाकर ठीक है आज ड़ा एड़ा है वो आज एड़ा एड़ा है पुक्त तेथे एस एरी एक बी इनू बोल देया है कंज्यूमर सर्क्लस ठीक है ता इत्थो तक कंज्यूमर सर्क्लस चैप होता है जदो कॉइंट इते पहुंच जानदा है जदो से इन थल्ले नू ए जड़ा ग्राफ है ए इमेजनरी ग्राफ है मतलब आप दे कुलू बनाया हुए है एक टेवल को ड्राउ नी किता हुए है फ्रीली बनाया हुए ग्राफ है ता आसी वैसे भी शो कर सड़ने है टीचर नू के इकुलीब्रीम आ रहे है जी जदो हो एक्स कॉमूडिटी दे ये तेन यूनिट बाय कर रहे है ठीक है ता इस तरीके ना असी ग्राफ दे थ्रू आ दा कॉमूडिटी ए आप दे टीचर नू शो करांगे पुत्रों ए कंसेप्ट सी कंज्यूमर इकुलीब्रीम इन वन कॉमूडिटी केस थैंक यू सो मच